Aslam classes एक बार फिर से आप सभी का Aslam classes में स्वागत है। आज हम बात करेंगे फिर से remove to के बारे में। देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट नंबर फाइव के बारे में। इससे पहले हमने फोर पार्ट फिनिश करा चुके हैं, ठीक है ना? आज हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। तो that's a very vital and very important. अच्छा देखें, इसमें क्या होगा आपके सामने, बहुत ईजी सी बात है, बहुत कुछ भी नहीं है। तो देखें आज का कॉन्सेप्ट क्या होगा। देखें कॉन्सेप्ट नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें आप याद रखें, आपको यहाँ पर टू मिलेगा, ओके। उसके बाद आगे चल के एक और टू मिलने वाला है आपको, उसके बाद बी फर्स्ट मिलेगा। देखिए इस टाइप का कॉन्सेप्ट मैं आपको सिखा चुका हूं, लेकिन फर्क है, अभी देखेंगे आप, थोड़ा सा फर्क है। इसमें सब्जेक्ट जो होगा ना वो नॉन लिविंग होगा, ये याद रखेंगे, ठीक है। तो देखें इसका रूल देख लेते हैं कि sentence होगा कैसे करके। तो उसमें आपको लगाना होता है सब्जेक्ट, उसके बाद आपको दिखाई देगी हेल्पिंग वर्ब, और उसके बाद आपको मिलेगा too, ओके। उसके बाद आपको मिलेगा एडजेक्टिव, उसके बाद आपको मिलेगा फिर too, उसके बाद बी फर्स्ट, और उसके बाद जो भी आना होगा वो आगे आ जाएगा। क्लियर? I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक। अब देखें, देखिए ये too और ये too, ऐसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन आप एक बात पर फोकस करना है। अब यहां जो सब्जेक्ट होगा ना वो नॉन लिविंग होगा। कैसा होगा? नॉन लिविंग होगा। इस बात को आप याद रखें। सब्जेक्ट कैसा होगा? नॉन लिविंग होगा, यानी कि बेजान होगा। इस तो ये जो है ना, ये इसके adverb too का रूल है। अब हम डिस्कस करेंगे इसका remove to का रूल क्या होगा। तो देखें that's a very easy and very vital. देखिए आपको क्या है, सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट लगा लीजिएगा। उसके बाद आपको लगाना है हेल्पिंग वर्ब, ओके। उसके बाद आपको इस too को हटा करके लगाना है सो। उसके बाद आपको लगाना होता है एडजेक्टिव, ओके। इसको हम पढ़ते हैं एडजेक्टिव। उसके बाद इस too को हटाकर आप लगाएंगे that, okay. देखें इसको करने के दो तीन तरीके हैं, पहले हम पहले की डिस्कस करेंगे, फिर मैं इसी पे रूल आगे लिख दूंगा, ओके। तो देखें आप, उसके बाद आपको लगाना होता है वन। क्या लगाना होता है? वन लगाना होता है। उसके बाद आप लगाएंगे कैन या आप लगाएंगे could, okay. उसके बाद आपको लगाना होता है नॉट। क्या लगाना होता है? नॉट लगाना होता है। तो मैं यहां नॉट लगा देता हूं। उसके बाद आपको लगाना होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ओके। तो यहीं देख लीजिएगा आप लोग। तो that's very vital ये चीज, ओके। एक रूल इसका ये हो गया कि आपको सब्जेक्ट लगाना होता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सो, उसके बाद एडजेक्टिव, उसके बाद दैट लगाना है, उसके बाद आपको लगाना है वन। वन का मतलब यहां पर होगा कोई। क्या मतलब होगा? कोई मतलब है इसका। उसके बाद कैन या कुड में से एक चीज लगानी है, फिर नॉट लगाना है, फिर बी फर्स्ट लगाना है। अब देखें इसको हम एक तरीके से और भी कर सकते हैं। इसके remove to का रूल एक और होता है, वो भी हम सिखा देते हैं आपको, है ना। देखिए आप सब्जेक्ट लगाइए, ओके। उसके बाद आप लगाइए हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आप लगाइए सो, उसके बाद आपको लगाना है एडजेक्टिव, उसके बाद आप लगाते हैं दैट, फिर आपको लगाना है नन। देखिए ये है ना वन, वन की जगह पर आपको नन लगाना है। क्या लगाना है? नन, या आप नो वन लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं? नो वन लगा सकते हैं। क्लियर? अगर आप नन लगाएँगे या नो वन लगाएँगे तो आप एक बात जरूर याद रखेंगे कि आपको कैन कुड के बाद में नॉट नहीं लगाना होता है, ठीक है ना। तो आप लगा लीजिए कैन या कुड लगा लीजिए, उसके बाद बी फर्स्ट लगा देनी है, बस हो गया। तो एक और ये हो गया, ठीक है। आप याद रखें आपको सब्जेक्ट लगाना होता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सो, उसके बाद एडजेक्टिव, उसके बाद दैट, उसके बाद नन, उसके बाद नो वन। देखिए इनमें से एक ही लगाएँगे, या नन लगाएँगे या नो वन लगा लीजिए। अच्छा, अगर आपको नन दिखाई दे या नो वन लगाएँ आप, आप अगर नन लगाएँ या नो वन लगाएँ तो आप कैन कुड लगाएँ, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएँ, नॉट लगाने की जरूरत नहीं है यहाँ पर, ये बात याद रखें। क्यों नहीं है? क्योंकि आप याद रखें जो नन होता है, नन वो ऑलरेडी क्या होता है? नेगेटिव वर्ड होता है। क्या होता है? नेगेटिव वर्ड होता है, इसमें नॉट लगाने की जरूरत नहीं होती है। सेम एज जो नो वन होता है, नो वन वो भी क्या होता है? नेगेटिव वर्ड होता है। क्या होता है? नेगेटिव वर्ड होता है, इसमें भी आपको नॉट लगाने की जरूरत नहीं होती है। क्लियर है? आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अच्छा, बात करें वन की, तो वन क्या है? एक वन जो है ना एक पॉजिटिव वर्ड है, तो यहाँ पर नॉट लगाने की आपको जरूरत है। करने का एक तरीका और होता है, देखिए हमने आपको बताया दो रूल, एक तो होता है वन से करने का, वन के बाद कैन कोड लगाइए और नॉट लगाइए, लेकिन एक तरीका होता है नन और उसके बाद या आप लगा सकते हैं नो वन, उसके बाद कैन कोड, एक तरीका ये हो सकता है। याद रखें नन और नन के बाद आपको नॉट लगाने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है, मैंने आपको ये बता रखा है। इसके बाद एक तरीका और भी होता है, वो भी आपको मैं बताऊँगा, लेकिन लास्ट में आप कंटिन्यू चलते रहिए। उम्मीद करता हूं आपको बहुत ईजिली क्लियर होने वाला है सब कुछ। और सुनिए हमारी, ये जो remove too हम करा रहे हैं ना, ये बहुत ज्यादा ईजी है। दूसरी चीज ये है कि इसमें आप इंटर लेवल से कंपटीशन लेवल तक कर सकते हैं। क्लियर है ना? आराम से कोई भी बुक उठा लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा सब कुछ। तो देखें एग्जाम्पल देखते हैं तो आपको और समझ में आ जाएगा। यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं, क्या देखें, the weather, the weather is too cold to go out. Okay, ये एग्जाम्पल आपके सामने है। क्या है? The weather is too cold to go out. देखिए आपने यहाँ पर टू देखा, जी बिल्कुल देखा, यहाँ पर टू देखा, जी देखा। देखिए मैंने बता रखा है आपको क्या मिलेगा, टू मिलेगा और ये वाला टू मिलेगा। अच्छा एक बात बताइए, मैंने बताया था सब्जेक्ट कैसा होगा, नॉन लिविंग। सब्जेक्ट कैसा होगा? नॉन लिविंग होगा। तो देखिए क्या सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर, यहाँ पर है वेदर, और वेदर क्या है यहाँ पर, नॉन लिविंग। क्या है? नॉन लिविंग है। सब्जेक्ट आपको देखना है यहाँ पर, यहाँ पर सब्जेक्ट नॉन लिविंग है तो बनाने के दो तरीके हो सकते हैं। अब देखें ये टू जो है वो नेगेटिव सेंस निकालता है। अच्छा इसका असर कहाँ पड़ता है, इस टू पर पड़ता है। तो देखेंगे किसको कैसे बनाना होता है। तो देखें आपको लगाना है सब्जेक्ट। देखिए रूल ये लिखा है आपके सामने, है ना, रूल ये लिखा है और एक ये लिखा है, दो तरीके से आप बना सकते हैं, किसी तरीके से बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका remove too चेंज करेंगे हम। देखें पहले हम बनाते हैं इस वाले से, ठीक है, वन वाले से बनाएँगे। तो इसमें आपको क्या लगाना होता है, देखिए द वेदर सब्जेक्ट लगा लीजिए। देखिए ये सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट लगाइए। क्या है? द वेदर उसके बाद में रूल कह रहा है कि आपको क्या लगानी है? हेल्पिंग वर्ब लगानी है तो इज लगा लीजिए। उसके बाद देखिए टू को हटा करके क्या लगाना होता है? सो उसके बाद लगाना है दैट आपको तो दैट लगा लीजिए ओके उसके बाद आपको लगाना है, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है? वन क्या लिखा है यहाँ पर ये? वन लिखा है सॉरी यहाँ देखिए, यहाँ क्या लिखा है ये? वन तो आप यहाँ पर वन लगाइए। उसके बाद आपको लगाना है कैन या कुड में से एक चीज बिकॉज़ यहाँ पर इज है ना इज तो इज होने की वजह से यहाँ पर कैन आ जाएगा। क्लियर है ना? कैन वन कैन उसके बाद आपको लगाना है नॉट फिर नॉट लगा लीजिए। उसके बाद लगाना बी फ़र्स्ट काम। काम क्या हो रहा है इसमें? गो आउट क्या हो गया? गो आउट अच्छा इसका मतलब क्या हुआ? द वेदर जो मौसम है ना इज़ सो सॉरी यहाँ पर कोल्ड नहीं लगाया कोल्ड लगा लीजिए ओके तो ये देखिए कोल्ड लगा दिया। तो क्या हो गया, जब वेदर जो वेदर है ना इज़ सो कोल्ड वो इतना कोल्ड है, इतना ठंडा है दैट की वन कैन नॉट वन का मतलब हो गया कोई। कोई नहीं जा सकता गो आउट कहाँ? बाहर नहीं जा सकता। याद रखें वन के साथ में आपको नॉट लगाना कंपलसरी है, लेकिन अगर आप वन की जगह पर नन लगाते हैं या नो वन लगाते हैं तो आपको नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। इसको एक एक तरीके से और देख देखिए, इसको एक और तरीके से देख लेते हैं, जो दूसरा वाला रूल लिखवाया हमने। क्या लिखवाया है? देखिए सब्जेक्ट लगाना है आपको। सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर? द वेदर उसके बाद आपको लगाना होता है इज तो इज लगा लीजिए। देखिए सो को यहाँ पर टू की जगह क्या लगाते हैं? सो लगाते हैं। उसके बाद आपने कोल्ड है तो कोल्ड लगा लीजिए। उसके बाद टू टू की जगह पे क्या लगाना है आपको? दैट लगाना है। देखिए रूल दैट लगाना है। उसके बाद आपको नन लगाना है या नो वन लगाना है तो आप नन लगा लीजिए, ठीक है? नन। उसके बाद आपको लगाना है कैन, नन कैन. अब याद रखें, नन मिल गया ना तो आपको नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद क्या लगाना है आपको? वर्ब लगाना है। क्या हो जाएगा? गो आउट, ओके। तो क्या हो गया? द वेदर, जो वेदर है ना इज सो कोल्ड, वो इतना ठंडा है दैट की नन, कोई भी नहीं कैन जा सकता है, गो आउट, बाहर नहीं जा सकता है। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। इसका बनाने का एक तरीका और है, लेकिन मैं उसको बाद में बताऊँगा, ठीक है ना? ओके, चलो आगे बढ़े। एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल मैं लिख रहा हूं। देखिए, एक यहां पर एक और एग्जाम्पल मैं लिखने जा रहा हूं। क्या है? The car, the car is too costly to buy. Okay, देखिए एग्जाम्पल क्या है, द कार. देखिए आपने यहां पर टू देखा, यहां पर आपने टू देखा, समझ गया रूल। अब देख लीजिए सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कैसा है इसका? नॉन लिविंग है। हाँ जी बिल्कुल नॉन लिविंग सब्जेक्ट है। अगर नॉन लिविंग सब्जेक्ट है तो इन रूल्स का आपको यूज करना है जो मैंने आपको यहां पर लिखवा रखे हैं, याद रखें आप लोग, ठीक है। थोड़ा गहराई से पढ़ें, कंफ्यूजन हो सकती है आपको। सारे रूल्स को खूब अच्छे से याद कर लिया करें, सारे रूल्स को खूब अच्छे से याद जरूर कर लिया करें। ओके, चलो अब चेंज करते हैं इसको। देखिए सब्जेक्ट लगाना है, सब्जेक्ट क्या है? द कार, तो द कार लगा लीजिए, है ना। उसके बाद इज लगाना होता है, लगा लीजिए। टू को हटा के क्या लगाते हैं? सो लगाते हैं। अच्छा, उसके बाद लिखा है कॉस्टली, तो आप कॉस्टली लगा लीजिए, कॉस्टली। उसके बाद आपको लगाना है टू को हटा करके दैट लगाना है, दैट लगा लीजिए। फिर आपको लगाना है, देखिए क्या लगाना है रूल के अकॉर्डिंग, आपको लगाना है नन। ओके, उसके बाद कैन लगा लीजिए, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? नन उसके बाद आपको लगाना है कैन, नन कैन। अब देखिए कैन के बाद में यहाँ पर नन आ गया क्योंकि ये नेगेटिव है, ऑलरेडी नेगेटिव पॉजिटिव है। देखिए ऑलरेडी ये क्या है, नेगेटिव है, तो नॉट लगाने की आपको जरूरत नहीं होती है, तो आप क्या लगा दीजिए, वर्ब लगा लीजिए, ठीक है। तो क्या हो गया, the car is so costly, जो कार है ना इतनी कीमती है दैट की नन कैन बाय, कोई खरीद नहीं सकता। अच्छा किसको नहीं खरीद सकता, कार को, तो कार के लिए यहाँ लगा लीजिए इट, कि इसको नहीं खरीद सकता, यानी कि कार को नहीं खरीद सकता। ये बात थोड़ा ध्यान दें आप लोग, थोड़ा समझे करें, ठीक है, कि पूछो किसको नहीं, तो आप लोग इस बात को थोड़ा ध्यान दें, समझा करें कि किसको नहीं खरीद सकता, तो किसको, इसको, यानी कि कार को नहीं खरीद सकता, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। एक तरीका बनाने का और हो सकता है क्या, द कार, कार लगा लीजिए, उसके बाद इज लगाएँगे, उसके बाद सो लगाएँगे, फिर क्या लगा लेंगे, कॉस्टली। जो कार है ना वो इतनी कॉस्टली है दैट कि वन, अब वन आ गया तो कैन नॉट लगाएँगे, okay, one can not buy, कोई खरीद नहीं सकता इस इट, इसे, ठीक है, इसको कोई भी खरीद नहीं सकता। जो कार है ना इज सो कॉस्टली, वो इतनी कॉस्टली है that one can not buy it, कोई इसको खरीद नहीं सकता। तो देखिए यहाँ पर एक और एग्जाम्पल है, the mountain is too high to climb, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, द माउंटेन है ना इज टू हाई, वो इतना ऊँचा है टू क्लाइंब कि कोई उस पर चढ़ नहीं सकता। अब देखें ये क्या हो गया टू, यहाँ क्या हो गया टू, मैंने बता रखा है। इसके बाद आप देख लीजिए सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कैसा है, नॉन लिविंग, जी हाँ बिल्कुल नॉन लिविंग सब्जेक्ट है। अगर सब्जेक्ट नॉन लिविंग है तो इस रूल को फॉलो करना होता है। दो तरीके से बना सकते हैं, एक तरीका और भी है, अगर आप मेरे से कहेंगे तो आपको जरूर बताऊँगा वो वाला, ठीक है ना। तो नेक्स्ट इसका बनाना कैसा है, क्या हो जाएगा, द माउंटेन, द माउंटेन, उसके बाद आपको लगाना है इज, टू की जगह पर आपको लगाना होता है सो। अब देखिए हाई तो हाई लगा लीजिए, उसके बाद कह रहा है टू, टू को हटा करके आपको दैट लगाना होता है। उसके बाद आप दो तरीके से बना सकते हैं, ठीक है, एक तरीके से मैं बनाऊँगा और एक से आप बनाएँगे और कमेंट में जरूर लिखेंगे उसको। दैट यहाँ लगा दीजिए नन कैन क्लाइंब, ठीक है। अच्छा इट, इस पर क्या मतलब हो गया, जो माउंटेन है ना इज सो हाई, वो इतना ऊँचा है दैट की नन कैन क्लाइंब इट, कोई इस पर नहीं चढ़ सकता है। क्लियर, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो याद रखें आप लोग, नन के साथ में आपको नॉट लगाने की जरूरत नहीं होती है। इसको एक तरीके से और बना सकते हैं, क्या इसको एक तरीके से और बना सकते हैं, क्या आप बना सकते हैं? अगर आप बना सकते हैं तो कमेंट में जरूर लिखें। चलो और एग्जाम्पल देखते हैं अच्छे अच्छे, है ना। एक और एग्जाम्पल है द ऑरेंज is too sour to eat. Okay, तो देखिए यहाँ लिखा है द ऑरेंज, जो ऑरेंज है ना is too sour, too sour to eat. देखें टू मिला, टू मिला, सब्जेक्ट देख लीजिए कैसा है। अच्छा नॉन लिविंग है, हाँ जी बिल्कुल नॉन लिविंग सब्जेक्ट है। हाँ जी सब्जेक्ट कैसा हो गया, नॉन लिविंग हो गया। अब नॉन लिविंग हो गया तो दो तरीके से बन सकता है ये, और एक तरीका अगर आप कहेंगे तो मैं बताऊंगा आपको बाद में, बहुत अच्छा तरीका है वो भी। ओके, तो देखें कैसे बनाएंगे इसको। द ऑरेंज सब्जेक्ट लगाइए, ऑरेंज, उसके बाद इज लगा लीजिए, उसके बाद टू को हटा करके सो लगाते हैं, उसके बाद एडजेक्टिव है सोर, सोर लगा लीजिए, उसके बाद that, टू को हटा करके दैट लगाते हैं, उसके बाद आप लगा सकते हैं, आ, दो तरीके से बना सकते हैं। मैं इसको वन से बनाऊंगा इस बार, वन कैन नॉट। देखिए वन मिलेगा तो आपको कैन नॉट लगाना पड़ेगा, वन कैन नॉट ईट। अच्छा ईट, अच्छा किसे खा सकता है, ऑरेंज को, यानी कि इसे खा सकता है, तो ईट लगा लीजिए लास्ट में, ठीक है ना। क्या जो ऑरेंज है ना इज टू सॉर, इज, देखिए कैसे बनेगा, देखिए इसका मतलब क्या निकला, the orange is so sour, वो इतना खट्टा है दैट की none, sorry one can not eat it, कोई इसको खा नहीं सकता। इसको एक तरीके से और भी बना सकते हैं, क्या आप बना सकते हैं? अगर आप बना सकते हैं तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। ओके नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें हम लोग, चलो देखते हैं एक और एग्जाम्पल। एक और एग्जाम्पल देखें, the place was too noisy to hear properly. देखें एक और आपके सामने एग्जाम्पल है, देखिए एक और एग्जाम्पल आपके सामने है। यहां आपने टू देखा, यहां पर आपने टू देखा, सब्जेक्ट देख लीजिए कैसा है। अच्छा हाँ जी नॉन लिविंग है, है ना, बिल्कुल नॉन लिविंग सब्जेक्ट है ये। ओके अच्छा यहां लगा है वॉज, वॉज लगा है ना, ये वॉज लगा है ये, तो वॉज आपको शो क्या करेगा बताइए, क्या शो करेगा आपको? वॉज यहाँ पर शो करेगा पास्ट के लिए, तो यहाँ पर कुड लगाना होगा। सब्जेक्ट क्या है इसका, द प्लेस, तो लगा लीजिए द प्लेस वॉज, इसको हटा करके सो क्या हो जाएगा, नॉइजी। अच्छा इसको हटाकर लगाना है दैट। उसके बाद दो तरीके से बन सकता है, एक तरीका मैं बनाऊंगा और एक आप कमेंट में जरूर लिखेंगे। One can not, one can not hear, subject लगाइए, सॉरी कैन के बाद में वर्ब लगाइए, उसके बाद प्रॉपरली लगा लीजिए। ओके प्रॉपरली मतलब निकालिए द प्लेस, जो प्लेस है ना वॉज सो नॉइजी, वो इतना मतलब शोर वाला है, यानी कि बहुत ज्यादा शोर मच रहा है वहां पर, दैट की none, one can not, one can not आएगा यहाँ पर, ठीक है, one can not hear properly, कोई भी सुन नहीं सकता। अगर वन लगाया है तो नॉट लगाना जरूरी है, ये बात याद रखें। ओके तो आई होप क्या आपको समझ में आ रहा होगा। इसको एक तरीके से और बना सकते हैं, क्या आप इसको बना सकते हैं? अगर बना चाहता हूं कि आपको कुछ एग्जाम्पल दूं आज, है ना, तो एग्जाम्पल ले लीजिए आप। देखिए पहला एग्जाम्पल है यहाँ पर, अ, द रबर The rubber is too small to rub with. Okay, एक एग्जाम्पल आपके पास में ये है, आप बनाना कमेंट में जरूर डालना, ठीक है, मिस नहीं करना है आपको, कमेंट में जरूर डालना है बना करके। इसको क्या करना है, remove too करना है और दोनों तरीके से करके दिखाना मुझे, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखें, the room is too dark, too dark to see. Okay, एक एग्जाम्पल क्या है, the room is too, ये टू है, ये डार्क है, ठीक है ना, टू सी। एक और एग्जाम्पल ये है, देखिए दो तरीके से मैंने बताया, आप दोनों तरीके से बना करके दिखाएंगे। और अगर आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि इसका मैं जो रूल नंबर थर्ड है ना, रूल नंबर थर्ड उसको बताऊं, अगर आप मेरे से कहते हैं कि आप रूल नंबर थर्ड भी बताइए इसका सॉल्व करने का, तो वो भी मैं आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा। देखो अगर आप चाहते हैं कि आपको रूल नंबर थर्ड भी मिल जाए तो आप क्या करिए, कमेंट डालिए, तो आपको मैं जरूर बताऊंगा कि रूल नंबर थर्ड से इसको कैसे बना सकते हैं, ठीक है ना। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। Okay, it's enough for today. Next will meet in next video. Thank you for watching my video.